फ्रेंड्स, Sarkar traders channel में आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत है। Sarkar traders चैनल में मैं कौशिक सरकार आपके साथ डिस्कस करूंगा कि कल मार्केट किस स्थिति में आपको कॉल पोजीशन बाइंग करना है एंड किस स्थिति में आपको बाई करना है पुट पोजीशन। तो हमने जो एक प्रेजेंटेशन के माध्यम से आपको मैं समझाने का कोशिश करता हूं जो क्या क्या रेसिस्टेंस बन सकता है। रेसिस्टेंस मीन्स जैसे ही रेसिस्टेंस के करीब पहुंच जाएगा तो वहां पे आपको पुट पोजीशन के लिए रेडी रहना है, राइट। अगर मैं सपोर्ट की बात कर रहा हूं तो इस सपोर्ट का करीब पहुंच जाता है, यहाँ पे आपको कॉल पोजीशन के लिए रेडी रहना है। अगर इस सपोर्ट को ब्रेक कर दिया तो आपको और मार्केट डाउन जा सकता है, ये आपको समझदारी आना चाहिए। और यही चीज मैं हर रोज आपको सिखाता हूँ, बताता हूँ एंड ट्रेंड लाइन analysis के माध्यम से इस पूरा वीडियो के माध्यम से आपको समझाने का कोशिश करता हूँ। तो आप अगर फ्री में टेक्निकल analysis सीखना चाहते हैं तो वीडियो पूरा वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, ध्यान से देखिए। Technical chart and option chain बड़ी बारीकी से मैं आपको समझाने का कोशिश करता हूं। तो bank nifty एंड NIFTY का ये लेवल मैं आज के लिए आपको दिया था और क्लियर हमें ये देखने के लिए मिला है कि मैं क्लियर आपको बताया था कि ये लेवल के करीब अगर bank nifty पहुंच जाता है तो यहाँ पे आपको पुट पोजीशन कैरी करने के लिए एक बेटर जगह साबित हो सकता है। ओके, डाउन साइड क्या बताया था, thirty four thousand six hundred fifty, ये एक बेटर जगह आपको बनेगा आज के दिन के लिए लो पोजीशन के लिए। तो I think जिन्होंने ये वीडियो पूरा देखे थे पिछले दिन उनको एक बेहतरीन प्रॉफिट आज साबित हुआ होगा। आप अगर हमारा स्टूडेंट का प्रॉफिट देखेंगे कि स्टेप बाय स्टेप उन लोग प्रॉफिट कर रहा है। चलिए दोस्त, कल के लिए हम देखते हैं कि यहाँ पे bank nifty एंड NIFTY के लिए कौन सी लेवल आपको इंपॉर्टेंट बन सकता है। तो हम सीधे चले जाएंगे यहाँ पे टेक्निकल analysis प्लेटफॉर्म पे और टेक्निकल analysis प्लेटफॉर्म पे हम देख पा रहे हैं ये हमारा फुल टेक्निकल analysis प्लेटफॉर्म है। इसके माध्यम से हम समझते हैं, सीखते हैं कि किस जगह पे आपको बाइंग या सेलिंग करना है। एंड टेक्निकल analysis के अंदर जो पावर है, I think वो पावर आप सभी लोग समझ गए होंगे इस Sarkar traders टेलीग्राम के अंदर से। इसका लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। आप अगर इस टेलीग्राम पे अभी तक नहीं जुड़े हैं तो जुड़ सकते हैं। पूरा दिन मार्केट में बैठने का कोई जरूरत नहीं है, ये मैं हमेशा समझाता हूँ। सुबह में प्रॉफिट कीजिए, मार्केट से आउट हो जाइए, राइट। कल के लिए हमने बी टी एस टी कॉल दिए हैं, सिप्ला सिप्ला के ऊपर मैं बी टी एस टी कॉल दिया हूं। साथ में आई जी पी एल में क्या स्थिति रह सकता है, गोदरेज सी पी में क्या स्थिति रह सकता है, एशियन पेंट में क्या स्थिति है, ये तीनों चारों स्टॉक के ऊपर मैं डिस्कस करूंगा इस वीडियो का अंत में। चलिए तो सीधे चलते हैं NIFTY का चार्ट पे और यहाँ पे हम क्या स्थिति दिखाई दे रहा है। तो कंटिन्यू कंटिन्यू हमें रेड कैंडल पे ऊपर रेड कैंडल पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अभी मैं बताऊंगा कि NIFTY का अभी जो स्थिति है, मैं देख पा रहा हूँ कि फिफ्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड अभी क्लोजिंग कहाँ पे है, fifteen thousand six hundred ninety three, fifteen thousand six hundred ninety three पे क्लोजिंग है। मैं कल के लिए जो एक इंपॉर्टेंट लेवल देख पा रहा हूं कि फिफ्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड। देखिए दोस्त, अगर आप कॉल पोजीशन बाय कर रखे हैं या पुट पोजीशन बाय कर रखे हैं, किस स्थिति में आपको एग्जिट होना है वो भी मैं डिस्कस करूंगा, राइट। तो यहाँ पे मैं इंपॉर्टेंट लेवल fifteen thousand seven hundred क्यों बता रहा हूँ कि मुझे लग रहा है इसका करीब ही मार्केट ओपन हो सकता है और ओपन होने के बाद सुबह का सेशन थोड़ी सी पॉजिटिवनेस आ सकता है, थोड़ी सी पॉजिटिवनेस आ सकता है अगर इसका करीब ओपन होगा। अगर फिफ्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड को ब्रेक नहीं कर पाता है, यानी कि पॉजिटिवनेस नहीं जा पाता। देखो हम यहाँ पे इंटरडे ट्रेडर्स है और हमें इंटरडे लेवल से मतलब है, हमें अगर क्लियर इंटरडे लेवल समझ में आ गया है, पता चल गया है, तो हम इंटरडे के अंदर बढ़िया प्रॉफिट कमा सकते हैं, राइट। तो ये मैं फिफ्टीन मिनट के चार्ट फ्रेम पे आ गया हूँ और यहाँ पे अगर मैं ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूँ तो यहाँ पे ट्रेंड लाइन क्या निकल के आ रहा है, तो मैं आपके सामने ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ। यानी कि मार्केट को पॉजिटिव जाने के लिए फर्स्टली लेवल आपको क्रॉस करना है फिफ्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड। इसको ब्रेक करने के बाद आपको fifteen thousand seven hundred fifty तक का लेवल जा सकता है। बीच में एक छोटी सी ऑप्टिकल है, लेकिन मुझे लगता है इसको ब्रेक करने के बाद आपको fifteen thousand seven hundred fifty तक जा सकता है। इसे भी ब्रेक करेगा तो सेकेंडली जो रेसिस्टेंस, मेन रेसिस्टेंस लेवल बन जाएगा फिफ्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड। ये मैं अपसाइड की बात करूंगा। ओके, अगर इस लेवल के ऊपर ओपन नहीं होता है, इससे नीचे ओपन होता है, तो मार्केट कहां तक डाउन जा सकता है। तो मैं यहाँ पे थोड़ी सी आ, पेज को छोटा करूंगा और यहाँ पे मैं वन आवर्स के चार्ट को लेके आऊंगा और वन आवर्स के चार्ट में मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा जो डाउन लेवल और क्या क्या बाकी रह सकता है। तो आप देख सकते हैं जो आज का जो सपोर्ट है बिल्कुल क्लियर क्या चीज का सपोर्ट लिया है, प्रीवियस लो का। I think इस प्रीवियस लो का सपोर्ट लेता हुआ मार्केट में एक बाउंस बैक थोड़ी सी आ सकता है। मैं जब ग्लोबल मार्केट का analysis कर रहा हूं तो वहां पे भी मुझे दिखाई दे रहा है कि ये सपोर्ट बन सकता है। कितनी बार सपोर्ट लिया? One time, two time, three time, four time. Fourth time हमें एक लेवल के ऊपर सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे रहा है, राइट। फोर्थ टाइम हमें एक लेवल के ऊपर सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे रहा है। तो आप क्लियरली ध्यान दीजिए कल का ओपनिंग कहाँ पे हो रहा है। I think अगर सेवन हंड्रेड के ऊपर होता है तो आपको यहाँ से पॉजिटिवनेस आ सकता है। अगर इस इस लेवल को ब्रेक करता है, ध्यान से देखिए fifteen thousand six hundred seventy level को अगर ब्रेक करता है, मैं यहाँ पे लिख के देता हूँ fifteen thousand six hundred seventy, इसको नीचे अगर ओपन होता है और एक फाइव मिनट के कंफर्मेशन कीजिएगा। अगर आपने पुट पोजीशन ले रखे है तो यहाँ पे आपको क्लियर क्या करना है, बने रहना है। अगर आप कॉल पोजीशन किसी भी सी ले रखे हैं तो आपको क्या करना है, अगर फिफ्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड के ऊपर ओपनिंग होता है तो थोड़ी देर सस्टेंस रहना है जब तक ये एक यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बनाएगा, ठीक है। यहाँ पे एक आप फिफ्टीन मिनट के चार्ट में देखेंगे तो जैसे ये डाउन ट्रेंड बना रहा है इसी तरीके से एक अप ट्रेंड बनाएगा। तो जब तक ये अप ट्रेंड में रहेगा आपको उसको पोजीशन को होल्ड करना है। ओके, तो I think Nifty का analysis आप क्लियर समझ गए होंगे। साथ में मैं optionchain में भी आपको दिखाऊंगा जो optionchain में क्या स्थिति दिखाई दे रहा है। चलते हैं bank nifty के analysis में। तो bank nifty में हम क्या देख पा रहे हैं, कंटिन्यू गिरावट। देखो इस कंटिन्यू गिरावट के बाद यहाँ पे हम अभी तक सपोर्ट नहीं बता सकते हैं, लेकिन अगर टेक्निकल analysis में जाते हैं तो ये जो आज का लो है ये क्लियर सपोर्ट का काम कर रहा है। ओके, ये क्लियर सपोर्ट का काम कर रहा है और यही पिन पॉइंट सपोर्ट मैं आप लोगों को हमारा जो टेक्निकल analysis क्लासेस है जो every month tenth and twenty fifth को स्टार्ट होता है, सीट बुकिंग का fees two thousand and balance जो फाइव थाउजेंड है वो आपको कब पे करना होगा, जिस दिन क्लास स्टार्ट होगा। ओके, सीट बुकिंग किस लिए है कि आप अगर सीट बुकिंग करते हैं तो उसके बाद आपको कंटिन्यू जब तक ना क्लास स्टार्ट होता है वन ऑन कॉल प्रोवाइड होता है। उस कॉल में अगर आपको ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो उस कॉल में ट्रेडिंग करके भी छोटी मोटी प्रॉफिट कमा सकते हैं। हर रोज लॉस करने से बेटर है, ये मैं समझता हूँ।
ओके, तो bank nifty में क्या सपोर्ट का दिखाई दे रहा है, तो देखिए प्रीवियस एक लो था, इसी लो के पास आज सपोर्ट लिया है, ठीक है। इस लो को अगर कल के दिन में अगर ब्रेक कर देता है, देखो ब्रेक करेगा या अप आएगा, ये आपको क्लियर कोई नहीं बता सकता है, लेकिन जो analysis बताता है उसके हिसाब से आपको एक prediction हम कर सकते हैं कि हाँ ये सपोर्ट ले सकता है, लेकर थोड़ी सी बाउंस बैक यहाँ से आ सकता है। और बाउंस बैक कहाँ तक आ सकता है, near about thirty five thousand and second level मैं बताऊंगा thirty five thousand, second level बताऊंगा thirty five thousand two hundred, first level बताऊंगा थर्टी फाइव थाउजेंड। किस लेवल के बाद ध्यान दीजिए, जब thirty four thousand eight hundred के ऊपर मार्केट सस्टेन करेगा, okay, thirty four thousand eight hundred के ऊपर मार्केट सस्टेन करेगा तो thirty five thousand and thirty five thousand two hundred. अब देखिए अभी जो सिचुएशन है मार्केट में ह्यूज बड़ा मोमेंटम बिल्कुल नहीं बन रहा है, और यहाँ पे हम आपको जब तक ना पिन पॉइंट समझ में आएगा तब तक आपको प्रॉफिट नहीं मिलेगा। और इस मार्केट से आपको छोटी प्रॉफिट लेके हमेशा खुश रहना है, बड़ी प्रॉफिट के लिए इंतजार किया तो आपको नुकसान देखने के लिए मिलेगा। अगर आप राइटर है, कॉल या पुट राइट कर सकते हैं यानी कि सेल कर सकते हैं, तो आपको बेहतरीन प्रॉफिट यहाँ पे मिल सकता है, राइट। तो चलिए दोस्त, यहाँ पे सपोर्ट की बात मैं कर चुका हूँ, फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम में जाता हूँ और यहाँ पे जो ट्रेंड लाइन निकल के आएगा वो भी मैं आपके साथ शेयर करने का कोशिश करूंगा। तो यहाँ पे क्या ट्रेंड लाइन बनता हुआ आ रहा है ये आपको देखिए, देखिए ये जो ट्रेंड लाइन बनाने के लिए आपको हमेशा एक स्विंग हाई को इंतजार करना है, प्रीवियस स्विंग हाई का इंतजार करना है, ठीक। इसके बाद इसके बाद जो नेक्स्ट लेवल इसमें आएगा तो देखिए इस लेवल को ब्रेक करने के बाद लेवल क्या आ रहा है, clear thirty four thousand eight hundred eight hundred twenty. इस लेवल को ब्रेक होने के बाद नेक्स्ट लेवल जाता है thirty four thousand nine hundred fifty. I think आपको समझ में आ रहा होगा मैं क्या चीज दिखा रहा हूँ। ओके, इस लेवल को आपको देखना है नाइन हंड्रेड, एट हंड्रेड के बाद नाइन हंड्रेड, जो कि इस जगह का हाई पे भी आपको दिखाई दे रहा है। ये बारीकी से analysis आपको समझना है, तभी जाकर आपको ट्रेडिंग करना है। अंधाधुंध ट्रेडिंग यहाँ पे मत कीजिए, अपना मेहनत का पैसा को यहाँ पे डुबाइए मत। मैं हमेशा ये चीज को गाइड करता हूँ। तो I think आपको टेक्निकल चार्ट के अंदर ये दोनों चीज क्लियर समझ में आ गया होगा। हम देखेंगे आज के दिन में मार्केट कैसे रहा है। तो मार्केट में आपको एडवांस से ज्यादा डिक्लाइन शेयर का आ, दोनों का अगर बात करें तो यहाँ पे एडवांस एंड डिक्लाइन शेयर दोनों बराबर का रहा है। ओके, बराबर का रहा है। या हम एन एस ई इंडिया का साइड में जाके देख सकते हैं, सबसे ज्यादा पॉजिटिव गया है फार्मा सेक्टर। मैंने पिछले कोई दिन से आपको बता रहा था auto sector and pharma sector में तेजी आ सकता है, I T sector में तेजी आ सकता है, लेकिन आज I T sector में गिरावट आता हुआ दिखाई दिया है। ओके, कल के दिन में भी हम क्लियर यही ध्यान रखेंगे और कौन कौन से स्टॉक आपके लिए बेटर साबित हो सकता है वो भी मैं वीडियो को अंत में बताने का कोशिश करूंगा। चलिए तो सीधे चलते हैं optionchain में और देखते हैं नेक्स्ट एक्सपायरी के optionchain हमें क्या स्थिति दिखाई दे रहा है। तो मैं यहाँ पे आ चुका हूँ, यहाँ पे आ चुका हूँ आपको optionchain के ऊपर नेक्स्ट एक्सपायरी यानी कि एट जुलाई, एट जुलाई का एक्सपायरी और हमारा क्लास कब शुरू हो रहा है, टेंथ जुलाई को। ओके, जिन्होंने ऑलरेडी काफी लोग सीट बुक कर चुके होंगे, काफी लोग हमारा सीट बुक कर चुके हैं, उनका व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है, व्हाट्सएप ग्रुप में आपको कॉल प्रोवाइड होता रहता है। ओके, तो यहाँ पे मैं रेसिस्टेंस एंड सपोर्ट के लिए सबसे इंपॉर्टेंट लेवल पे मैं लाइन खींच रहा हूँ। देखिए फिफ्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड बहुत इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा कल के लिए। कल का ओपनिंग आपको देखना है कि कहाँ पे हो रहा है। तो I think opening जहां तक मुझे लग रहा है, अगर इसका ऊपर आप साइड की बात कर रहा हूँ, अगर फिफ्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड का ऊपर ओपन होगा तो यहाँ से थोड़ी बहुत आपको पॉजिटिवनेस जाएगा, जो कि near about fifty thirty fifteen thousand eight hundred.
fifteen thousand eight hundred. ये मैं पॉजिटिव साइड के लिए बात कर रहा हूं। अगर इस लेवल के ऊपर ओपन होता होगा, अगर इसे नीचे ओपन होता होगा तो आपको फिफ्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड तक जाता हुआ दिखाई दे सकता है। किस वजह से मैं बड़ी सपोर्ट की बात क्यों कर रहा हूं, ताकि यहाँ पे change in open interest, change in open interest यहाँ पे दिखता हुआ मिल रहा है फिफ्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड को। ओके ओके दो दिन पहले आ, किसी फ्रेंड्स ने ये रिक्वेस्ट किया था कि ये जो चेंज इन ओपन इंटरेस्ट होता है इस लेवल पे इतना ज़्यादा है, तो यहाँ पे क्या है, ये लोग जो सेल कर रहे हैं, देखो यहाँ पे क्या होता है, माना जाता है कि सेलिंग प्रेशर, लेकिन उनको कहना था कि ये कॉल साइड में अगर इतनी बड़ी प्रेशर दिखाई देने को मिल रहा है तो इसका मतलब यहाँ तक आना चाहिए। बिल्कुल मैं उनके साथ सहमत हूँ और इस पूरा चीज़ को मैं संडे का जो डेमो क्लास होगा इस हफ्ता में दोपहर के दो बजे, उसमें मैं डिस्कस करने का कोशिश करूंगा। ओके, उसके अंदर मैं इस चीज़ को डिस्कस करने का कोशिश करूंगा कि इसके अंदर आपको क्या चीज़ देखना चाहिए। तो I think आपको optionchain के हिसाब से समझ में आ गया होगा कि मुझे जो resistance level and magnetic level दिखाई दे रहा है वो फिफ्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड दिखाई दे रहा है। मेन सपोर्ट धरती कहाँ पे बना हुआ है, फिफ्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड। अगर धरती को फाड़ दिया तो और नीचे मार्केट जा सकता है। Okay, open interest, open interest के कॉलम को अगर हम ध्यान दें तो सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे दिखाई दे रहा है, फिफ्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड सबसे ज्यादा यहाँ पे पुट साइड में दिखाई दे रहा है। कॉल साइड में देखें तो फिफ्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट। तो ओपन इंटरेस्ट क्या होता है, ओपन इंटरेस्ट आपको ओपन इंटरेस्ट के अगर ज्यादा जहां पे दिखाई देता है वहां तक NIFTY को जाने का एक चांसेस बन जाता है। ओवरऑल व्यू क्या निकल के आ रहा है, ओवरऑल व्यू आपको निकल के आ रहा है कि मार्केट कल के आज का जो लो है उस लो को अगर सपोर्ट ले लिया है तो कल का दिन थोड़ा सा पॉजिटिव जा सकता है। मैंने यहाँ पे ग्लोबल मार्केट का ऊपर टेक्निकल लगाया हूं और यहाँ पे नेस्डेक नेस्डेक के ऊपर क्या दिख पा रहा हूँ, एक दोजी कैंडल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। नेस्डेक के ऊपर क्या दिखाई दे रहा है, एक दोजी कैंडल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर इसको ऊपर चला जाता है तो नेस्डेक में तेजी आएगा, अदरवाइज इसके नीचे आएगा तो नेस्डेक में गिरावट आएगा और गिरावट का सिलसिला, गिरावट का असर आपको एसजीएक्स NIFTY के ऊपर दिखाई देता हुआ मिलेगा। ओके, एसजीएक्स NIFTY के ऊपर दिखाई देता हुआ मिलेगा और जिसका असर कहाँ पे आएगा, सीधा सीधा NIFTY के ऊपर आएगा। चलते हैं, हम चलते हैं bank nifty के ऊपर और bank nifty को optionchain पे हमें क्या स्थिति दिखाई दे रहा है, तो eight June sorry eight July eight July का bank nifty के ऊपर आ गए हैं और यहाँ पे जो सपोर्ट है, सबसे बड़ी सपोर्ट, बहुत बड़ी सपोर्ट यहाँ पे दिखाई दे रहा है। देखिए thirty four thousand five hundred बड़ी सपोर्ट। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमें चेंज इन ओपन इंटरेस्ट सबसे ज्यादा दिखाई दे रहा है, कॉल साइड में भी एंड पुट साइड में भी। देखो अगर bank nifty थोड़ा सा गैप डाउन ओपन होता है तो NIFTY भी जायज सी बात है, NIFTY भी थोड़ा सा डाउन ओपन हो सकता है। ओके, लेकिन इस लेवल के साथ मुकाबला करने के लिए मुझे कोई लेवल नहीं दिखाई दे रहा है। तो सबसे स्ट्रॉन्ग और मेन सपोर्ट जैसे मुझे NIFTY में दिख रहा था कि फिफ्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड, तो bank nifty में दिखाई दे रहा है thirty four thousand five hundred. इससे करीब मिल जाता है तो आपको मेरे ख्याल से कॉल साइड बना रहना है। अगर गैप अप ओपन होता है तो आपको ध्यान रखना है कि थर्टी फाइव थाउजेंड के करीब अगर मिल जाता है तो आपको पुट साइड के लिए रेडी रहना है।
ओके, इस लेवल के अंदर आपको bank nifty को कल के दिन में आपको दिखाई देने के लिए मिल सकता है। कहाँ पे आप कॉल लेना है, कहाँ पे पुट लेना है, ये मैं क्लियर आपको समझाने का कोशिश किया हूँ। लास्ट में चले जाता हूँ, मैं यहाँ पे मैं समझाने का कोशिश करूंगा जो हमारा स्टॉक है आई जी पी एल, आज सुबह का सेशन में कॉल दिया था, with in five minute five minute आपको वन परसेंट रिटर्न दिखते हुआ मिला था। इसमें और तेजी कल के दिन में आ सकता है, टेन पॉइंट्स का और तेजी मुझे कल के दिन में दिखाई दे रहा है मिनिमम। गोदरेज सी पी यहाँ पे भी पॉजिटिवनेस है, एशियन पेंट ये भी थोड़ा सा पॉजिटिवनेस जा सकता है, एच डी एफ सी bank थोड़ा सा और डाउन आने के बाद सपोर्ट लेके पॉजिटिव आ सकता है। तो सीधी सी बात है, अगर H D F C bank down आके सपोर्ट लेके पॉजिटिव जाएगा तो bank nifty भी डाउन आके सपोर्ट लेके पॉजिटिव जा सकता है। टाटा मोटर था three forty five three forty six के ऊपर आपको पोजिशनलिंग बाइंग कर सकते हैं, जो कि थ्री फिफ्टी सिक्स तक इमीडिएटली लेवल दिखाई दे सकता है। रिलायंस के अंदर थोड़ी सी कमजोर अभी दिखाई दे रहा है, यह कमजोरियां कहां तक रह सकता है? देखिए आज का हाई ब्रेक करेगा तो यह ट्वेंटी टू थर्टी पॉइंट का पॉजिटिव गेन आपको दिखाएगा रिलायंस। आज का लो ब्रेक करेगा तो फिर से यहाँ पे twenty two thirty point low यानी कि डाउन साइड आपको रिलायंस दिखा सकता है। तो I think ये जो मेन मेन इंपॉर्टेंट स्टॉक है ये भी मैं आपके साथ डिस्कस करने का कोशिश किया हूँ पूरा सीरीज के अंदर। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ SARKAR TRADERS के ये सीरीज, ये समझाने का तरीका, ये लेवल, ये टेलीग्राम चैनल का कॉल आपको सही लग रहा होगा। अगर सही लग रहा है और अभी तक अपने लाइक का बटन नहीं दबाए हैं, दोस्तों के साथ शेयर नहीं किए हैं तो शेयर कर सकते हैं। ये हमारा फुल कोर्स कंटेंट रहता है जो आपको टेन डेज के अंदर सिखाया जाता है, प्रैक्टिकली कराया जाता है। तो आप भी अगर अंधेरे में ट्रेड कर रहे हैं तो अंधेरे में ट्रेड मत कीजिए, उजाला में आइए, खुद के अंदर नॉलेज गेन कीजिए, तभी मार्केट से पैसा कमाइए। Thank you friends, जय हिंद, जय भारत।